एक बार की बात है, एक छोटे से गांव में एथन नाम का एक युवा लड़का अपनी अविश्वसनीय जिज्ञासा के लिए जाना जाता था। उन्हें अपने आसपास की दुनिया के रहस्यों को जानने का गहरा शौक था। हर दिन स्कूल के बाद एथन नई चीजों की खोज के लिए उत्सुक होकर पास के जंगल में जाता था। एक धूप भरी दोपहर में एक छिपे हुए रास्ते की खोज करते समय एथन की नजर पत्तों के ढेर के नीचे आधे दबे एक प्राचीन दिखने वाले नक्शे पर पड़ी। मानचित्र में एक मार्ग दिखाया गया है जो एक छिपे हुए खजाने की ओर जाता है, जिसके बारे में अफवाह है कि यह जंगल के बीचों बीच दबा हुआ है। वास्तविक जीवन के खजाने की खोज के विचार से उत्साहित होकर एथन ने इस रोमांचक साहसिक कार्य पर निकलने का फैसला किया। अपने बैकपैक और मानचित्र से सुसज्जित एथन घने जंगल में चला गया। रास्ते में उन्हें विभिन्न चुनौतियों और बाधाओं का सामना करना पड़ा। उसे पहेलियां सुलझानी थीं, खतरनाक धाराओं को पार करना था और घने झाड़ियों के बीच से रास्ता निकालना था। कई बार उन्हें निराशा और थकान महसूस होती थी, लेकिन उनका दृढ़ संकल्प कभी नहीं डिगा। जैसे जैसे एथन जंगल में गहराई तक गया, उसे अपने आसपास की प्रकृति की सुंदरता नजर आने लगी। पक्षियों की चहचहाहट, पत्तों की सरसराहट और छिपी हुई धारा का कोमल प्रवाह उसके साथी बन गए। उन्हें एहसास हुआ कि असली खजाना सिर्फ एक भौतिक पुरस्कार नहीं था, बल्कि उनकी यात्रा के दौरान प्राप्त अनुभव और सबक थे। कई दिनों की साहसिक खोज के बाद एथन अंततः मानचित्र पर दर्शाए गए स्थान पर पहुंच गया। उसने उत्सुकता से खुदाई की और वह आश्चर्यचकित रह गया जब उसे जटिल नक्काशी से सजी एक छोटी सी पेटी मिली। कांपते हाथों से उसने संदूक खोला और उसमें सोना या गहने नहीं, बल्कि एक भावुक नोट मिला। नोट में दृढ़ता, साहस और खोज की खुशी के महत्व के बारे में बताया गया है। एथन नोट और नए ज्ञान से भरा हृदय लेकर घर लौटा। उन्होंने अपनी अविश्वसनीय यात्रा को अपने दोस्तों और परिवार के साथ साझा किया और उन्हें जिज्ञासा को अपनाने और अपने सपनों को आगे बढ़ाने के लिए प्रेरित किया। और इस तरह एथन की कहानी गांव में एक प्रिय कहानी बन गई।